गुरूर्मारिंग सदों कैसे आप सर्व सो ईलैंक्रोफटिस के अंदर नेंच्स टॉपिक हमारे आया है इसका नाम है डाक्रैक्ट्रिक्स साह design इसका नाम आपने सुना भी हो आप लोग डाक्रिक्स को इंसीलेटर के नाम से भी जानते हैं और डाइलेक्टिक्स और इंसुलेटर में थोड़ा ही फरक है, प्रैक्टिकली डाइलेक्रिक्स को ही इंसुलेटर माँने हैं, लेकिन साइंटिफिकली थोड़ा हाँ डिफरेंस है, इंसुलेटर तो वह होता है जो किशी भी कंड Express किशी भी चर्कंस्चांसी स्ट जी कि Inst bus चूटर होके इकटिक को पास नहुने देख लेक्तिक और पाशों ना करे यानि जिसका वोखानिक रिसेंस इन्फाइनाट हो, लेकिन जो डाइलेक्ट्रिक्स है, तो वो इंसुलेटरी, लेकिन थोड़ा फरक है, साइन्टिफिकली फरक है, आँ आदमें के लिए कोई फरक है नी, डाइलेक्ट्रिक्स में और इंसुलेटर में, नीमींज एके स्पानिरन से, इसवे टारिटो अंशुलीटर दीजिए , बैंकु तरह जो किसी सब्स्तांसीज में किसी सिस प्रिस्तियों में अब इलेक्रिसिटी तो पास होने ना दे लेकिन इलेक्रिक इफेक्ट को शोपरे इलेक्रिक इफेक्ट का मतलब है अंदर कियों सब्सक्रांसिक डाइलेक्रिक्टिक के अंदर क्या हो पॉल्राइडेशन मिन्स सब्सक्राइशन और चार्ज जनली दो तरह के हमारे पास मेटल हैं एक कंड़क्टर यानि मैटल्स और दूसरे हैं इंसलेटर लेटिज नॉन मैटल कंड़क्टर हो मेक्रिक इंजिन के अंदर और वोस्त फ्री एलेक्रों होते हैं यानि जिसके अंदर आवारा एलेक्रों होते हैं और इंसलेटर होते हैं जिनके अंदर फ्री एलेक्रों जीरो हो फ्री एलेक्रों कितने हो जीरो हो मैं विए तो यहां पर हम डाय्ट्रिक्स पद रहे हैं जिसको प्रेटिली अंसुलेक्ट्रिक मालते हैं बस थोड़ा पर अिंशुलेटर होते हैं जिनका परेंटरर। जिनका इंविदील सेंस कपी ज्यादा होता है यठावच इस टू इनफिनिटी नौ परेंटरर। is it clear, so how we can define the dielectrics, so definition दिए हा, dielectrics हो कैसी define करेंगे, those insulator, those insulator which pass electricity, साहिए है, नहीं, डल्डर, क्या रहेंगे, which do not, yes, which do not pass electricity but show electric effect, electric effect का मतलु कैसी आपर, पोलराइजेशन, और पोलराइजेशन क्या होता है, separation of charge, क्या पच्चो, separation of charge, इनसाइड मेडिविल, इनका बच्चो, तो dielectrics क्या होता है, जिनका omega sense, nearly equal to कित्रा हो, infinity, nearly equal to infinity, nearly equal to infinity, तो dielectrics has those insulator which do not pass electricity but show electric effect, under given circumstances, वो circumstances हम देखेंगे, dielectrics are classified into two category, yes, one is called polar, polar dielectrics, और second kind क्या होता है, non-polar, non-polar dielectrics, polar dielectrics, polar pole, जिनका electric dipole moment की value हो, क्या होड़ा, जिनका एलेक्टिक के लिए, electric dipole moment की value हो, याद कीजिएगा, P की value की आपके लिए, चार्व इंदू separation, ठीक हो न, यहाँ में क्या sense निकलती है, डाइलेक्टिक के अंदर क्या होगा, जिन डाइलेक्टिक के अंदर चार्व सेप्रेशन है, एक तरफ negative और दूसली तरफ positive, तो क्या बनगे, polar, ठीक है जी बच्चो, और non-polar इस्ता भुक्ता बच्चो, यादि ऐसा डाइलेक्टिक के लिए, इस इलेक्टिक की वेक्टर की वैल्यू, इतनी हो जाए, जी रो, यादि जहां पर, polarization ना हो, चार्व सेप्रेशन ना हो, ठीक है बच्चो, polar डाइलेक्टिक के एक तो simple definition यही है, दूसरी definition क्या है, polar डाइलेक्टिक के लिए, polar डाइलेक्टिक, ऐसे डाइलेक्टिक होए, कि जिनके एक्टम्स का positive charge का center of mass, does not coincide with center of mass of negative charge, I mean electron, यहां पर ले सकते हैं, तो polar डाइलेक्टिक के लिएक्टिक के लिएक्टिक के लिएक्टिक कर सकते हैं, those makers whose atoms, positive center of mass of positive charge, does not coincide with center of mass of negative charge, for example, water, यहां पर ले सकते हैं, आप NH3, तो कुछ ऐसे molecule है, कैसे nature में, polar, कैसे बच्चे, polar, non-polar में क्या होँ, ऐसे डाइलेक्टिक्टिक्स जिसके एक्टम के अंदर, center of mass of positive charge, does not coincide with center of mass of negative charge, यानि यहां पर क्या होगा, तो रिप्यान नों-polar है, non-polar में coincide होगा, क्या होँचो, coincide होगा, non-polar में क्या होगा, center of mass of positive charge, coincide with center of mass of negative charge, यानि positive charge या तो center of mass अगा उसके उपर ही, negative charge दा center of mass भी होगा, यानि charge separation कितना? 0, जब charge separation ही नहीं होगा, यानि 2A value 0 हो जाएगे, तो P, T value किते हो जाएगे? 0 हो जाएगे, तो यहां पर की examples हम लेज सकते हैं, H2, N2, और CO2, विजांस हम example of non-polar dialectics, तो polar-polar dialectics में अधर diagram सा बनाए हम यहां पर देते हैं, तो इस case में क्या होगा? कुछ ऐसा दिखा सकते हैं आप, कि, this is the central mass of negative charge and this is the central mass of positive charge, तो central mass of negative charge and central mass of positive charge की दिछ में क्या है? separation, इसलिए क्या है? non-polar dialectics, non-polar में क्या होगा मचो? यह कोई atom है, non-polar dialectics का, तो यहां पर क्या हुआ? negative charge का जो central mass है, exactly consigned with central mass of positive charge, यहनि negative charge का जो central mass है, that is consigned with central mass of positive charge, यहनि charge separation कितना है? charge separation यहां कितना है? 0, 2 equal value इतनी है, 0 show हो रही है, तो यहांपकी equal value कितनी रजाएगी? 0 थे, ठीक है वर्चो? लेकिन कुछ circumstances ऐसी है, जिसमें non-polar को polar बनाया जा सकता है, जैसे यह molecule देख लीजीजीए आप, इसको एक्समें electrified के अंदर लिए, यह electrified हमें set up कर ली, एक conductor को positive charge कर दिया और एक conductor को negative charge कर दिया, यानि एक से electron निकाल लिए और एक के अंदर electron डाल लिए, तो इस case में electrified set up होगी, electrified is directed from high potential to low potential, means positive to negative, तो इस case में non-polar directives को गरफ होगे, तो क्या होगा, safe of the molecule is also distorted, ऐसे हो जाए बच्चों, किस तरफ क्या आजएगा, negative cloud आजएगा, और किस तरफ क्या आजएगा, deficiency of electrons हो जाएगी, तो क्या होना है आपर? charge separation, charge cloud के बीच में gap आजएगा, 280 value यहाँ, कितने है? non-zero, zero नहीं है, यहाँ पी की value यहाँ पर non-zero होगी, तो इस तरह से non-polar को क्या बना दिया गया? polar, but this phenomenon is temporary, जैसे ही समोली टूल को, इस डायलेक्ट्री को बाहर निकारड होए, instantly, यह ओलर से क्या हो जाएगा? non-polar हो जाएगा, यहां का concept clear हो गया, clear? after this, non-polar dielectric slab in electric field, say e-note, non-polar कैसा है? non-polar type of dielectric है, slab, slab like a, glass slab like a, glass slab like a, matchbox, cube in, glass, suppose that, this is the representation of, external electric field, directed from left to right, so, e-note, on-3 charge, e-note, electric field set up, clear? तो दोनों की मिच्टा मिच्टेंस की तना वच्चों सेट भी है, इसके हंदर हमने क्या पूप कर दी है, क्या है, non-polar, dielectric, slab, और यहां कहते हैं, glass slab, example of dielectric, यह हैं, यह हैं, तो जैसे ही, इसके ही, इसके सभी के सभी, जो एक्टम से हैं, क्या जाएगे, distorted हो जाएं, ऐसे distorted हो जाएंगी, क्यों जाएगे, due to under the influence, और external electric field, external electric field के अंतर जैसे रखेंगे, तो सभी के सभी चार्जी क्या फिल करेंगे, उलंबिक force फिल करेंगे, यह इस तरफ negative लाओ, इस तरफ positive, negative, positive, negative, positive, यह क्या हो जाएगा फिर, negative, positive, negative, positive, negative, positive, यह जैसे ही खलाब सलाइज को हमने, electric field के अंदर के इंक्रीडूज किया, तो instantly, सभी के सभी आइटम्स हैं होगे, distorted होगे, under the influence of electric force, influence of electric field, तो देखने में क्या आया, कि यहां पर देखेंगे आप, इस dotted line के अंदर net chart के जीरो, क्या है, net chart के ना होजाता है, जीरो होजाता है, तो inside net chart जीरो, तो इसका मतल क्या है, जो externally electric field ने लगाई थी, इन ओज, that is directed from left to right, और यह नहारे पास, glass led अगरे चुप, तो कैसा इस situation देखने को मिलेगी आपको, कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, कि glass led के इस फेस कर, कैसी polarity आजी चार्ज नेगेटिव, और इस फेस कर कैसी polarity आजी विटा, बुल्दी, क्लिए, तो इसका मतली यह वा तिक, बाइलेक्टरिक, स्लैंट के अंदर क्या हुआ, separation of the charge, तो डाइलेक्टरिक स्लैंट के अंदर, एक इलेक्टरिक विट सेट अप हो जाती है, temporary, due to polarization of charge, and इलेक्टरिक विट इस आप डाइलेक्टिट फ्रॉं, positive to negative, say this is called, EP, इलेक्टरिक विल्ट दू पॉल्राइजिशन, ठीक आपके रहे बच्छों, तो डाइलेक्टरिक स्लैंट के अंदर, कितनी फिल्ट लगा रहे हैं नहीं, इन ओ, पॉल्राइजिशन के जान, कितनी फिल्ट आप सेट अप होगी, EP, दोनों के डाइलेक्टरिक्ट विल्ट, तो net इलेक्टरिक फिल्ड इन डाइलेक्टरिक स्लैंट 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 क्या कह सकते हो रिद्यूस वेल्यू और एलेक्ट्रिक फिल्ड इनसाइड डाइलेक्ट्रिक सलेट ठीकर पेरे बच्छो और ईपी किस्के दरांगे हो जाएगी बच्छो ईपी हो नीची हमाड़े पास सिक्मा पी बाइ अपसाइलेंट नो अपसाइलो क्योंकि हम कहां है डाइलेक्ट्रिक स्लाइड के अंदर है मिडियू के अंदर है और यह किरा हुआ है आट्रिक स्क्राइड के दराइलेक्ट्रिक अंदर है E0 by E मतलब external integer ratio of two electric field external applied electric field to reduce value of electric field inside dielectric cell this is the measurement definition of the electric constant dielectric constant आपने पर सब्सेप्रम किया नहीं? क्या कर्मते ? epsilon by epsilon node this is आप सब्सेप्निशों of dielectric constant in form of permittivity सब्सक्राइब तो इस फिनोमेना से रिलेटेड हम कुछ एक दो डेपनेशन आपर लेट सब्सक्राइब रिलेट सब्सक्राइब देंशन बीजार वेक्टर आप अचो नेमें में बैज पोलायाईजिएशन देंश्टी विगो देटे वालेटेवर क्या देंश्टी निनोल डिनद गई की और अधर यह अफ लकस्त देस्क प्रृम्य प्रृम्य क्रें टाइ इस इनुस दैपर मोमें पर इडिट वोल्म इनुस दैपर मोंट q i in 2 d चार्ज इंटू सब्चेसलिटीन छार्ग क्लिर पर इस वोल्यम मुल्य क्या हुआ रचो तो शर्फेसे जेंटू डिसेंस जो एलेक्टिविल ने सैट की ही कंड़क्टरी प्लेट से उसका साथ इसे जेट इसे जेट इतना बच्चो ए दोनों बीच में सेपरेशन कितना है दी देडिज ए डी से डी कैंसल क्यू आइबाइब ए और क्यू बाइब ए आप देख सकते है क्या बनेगा कि यूब आइए सब्सक्राइब यानि आप इसको यह क्यों आई कहा है इंडिव चार्ज यानि चार्ज दवलप दूटू पोलराइजिशन तो इसको हम क्या कह सकते हैं सिग्मा बी कहतो यहां सिग्मा आई भी कह सकते हैं एग दिवाप देख जो चार्ज तो अगरिजिशन गुआ है तो घीज लाइब देख जो यहां प्रफिटो आई पर देख जो और इंड़ इप यहां इन और इपी वाइन वही बड़ो शीगमा पी बाइट इस नोड़ इस गाट दो इन अवाइन से शीगमा पी वाइट आपसाइल बैट सिग्मा पी यहां इलाव माइनस के वाए ऑसाइलन इस ताम यू इस तरी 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 इस इंपोटने क्लेश्ट इस इंप्रेटर कि बाद नेक्स्टी पास है इलेक्रिकल सब्सक्राइबिकल सब्सक्राइबिकल तरी इस नोटिड़ाइब इसके दोडिवाप करेटेब दा काई इंके दोडिवाप करेटे On the basis of the observation, it is found out that polarization vector P is directly proportional to epsilon times of reduced value of electric field inside a dielectric. P is equal to propensity sine a that put a propensity constant, say chi E, that is called electric accessibility, epsilon into E. So, this is the relation between P and E. So, that is what is another formula for polarization vector. So, let's obtain, yes, relation between K and chi E. Operation between dielectric constant and electrical accessibility. As we know that E is equal to E0 minus K P by epsilon that is equal to E0 minus K P. E. E value is equal to E. E value is equal to E. E value is equal to E. E0 minus K chi E into E. E. E value is equal to E. E value is equal to E. And what is this? E value is equal to E. the value of dielectric constant. So, 1 plus k chi e is equal to S k e. So, this is the relation between what electrical susceptibility and the dielectric constant. तो ये रिजर्ट्स है पड़े पोटेंड अवर्चो ये रिजर्ट्स आप धांडर देरा चीक है क्लियर फोटेंड ही रिजर्ट्स है जैसा नाम वैसा काम कोमन एक जैसा कोमन को मुद्धा है एक जैसा है जैसे एक कड़क्टर ये विटा दूसरा कड़क्टर ये है इसका प्टेंशल भी वन है और इसके पर चार्ज को बैट यूवन है चार्ज वोल्डिंग कपैस्टी C1 है सिमलरी ये वी तू है इसके चार्ज क्यू टू है इसकी चार्ज वोल्डिंग कपैस्टी C2 है ठीक है विपोर शेरिंग शेरिंग से पहरे देजो चार्ज वोल्डिंग कपैस्टी C1 V1 और इसके चार्ज है वोल्डिंग कपैस्टी C2 V2 रीक बार करो ठेल का टू हमत्डलों टू परे सिसीप्टर कर केया चार्ज वोल्डिंग चडू हूं डिस्टी C1 अटू है है क्या क्या 강ई पूा फरेसिव करके effective address सेरी कितना है रच हो क्यों 1 पलस के क्यों कुछ देट इसकल दो C1 V1 पलस के C2 सब्सक्राइए और क्या करें सब्सक्राइए वी वन इस ग्रेटर धन वी तू इस था इलेक्रिक पोटेंशिल इसे ज्यादा और लेट में एक को पर कनेक्शन विस्ति हाइक अग्धा वाय किने कंड़क्टर की साइट्रा से दो क्या बना दिया एक मना दिया मैं चाहँ पिदो तो चार्ण क्या करेगा रगा, खुलो करेगा from high potential to low potential, कब तक खुलो करता रेगा, जब तक दोनोगा potential क्या लाज़े, एक माज़े, उसी एक potential लाँ क्या है, कोमन, तो आफ्टर, सिरी, अपर, सिरी, टोटल, चार्ण, अम, सिस्टम, वैक थूओं, पर रसे तूटल, आफ्टर, सिस्टम, जब तो आफ्टर ती, तो आपूटि रसे, शुट्च, था, एक एक एगा, सिरी मि पलाज़े, सिस्टू, वी, यहाँ आपर से ली, पॉर अप्टेंशन और आपर चेरिंग चाल क्या अच्छो कंजर्ड कोंसेंट है इंग जो इसी वन प्लसके सी टू भी तो आपर चेरिंग टोटल चाल दना इसी वन भी अलसके सी टू वी कि यहां से प्वाण आए बच्छो क्या वी प्ना आए कि अप्चो चीवन भी जू प्लसके सी टू वी टू दिवाइड बडाई वट यानि उपर क्या है टोटल चार्ज नीचे गया है C1 प्लस के C2 को फिर्स क्नक्टरी क्पैसिटी सेगर्ड प्रक्पैस्टी यह नीचे है टोटल चार्ज और देखते हैं तो पता है कि electric energy का फुछ पार्ट है पार्ट के अंदर यानि इन्दर फर्मला इन्दर के अंदर तर्माट हो जाता है यानि विफॉर एन्दर्जी और आप्टर एन्दर्जी और आप्टर शेलिंग अन्दर क्या मिलता है और कि अधिया का ज़्सक्रिए मैं थे सिस्टम की टोटल एलेक्ट्रि एक ट्म के अंधियने सो पर के जोड लोसा जै Counter facile सब्सक्राइब करें तो नहीं है तो नहीं है तो नहीं तो फाइंड आप लॉस अनर्जी टैसे निकालाएं लॉस ऑफ एनर्जी क्या है कि की इसे इलेक्ट्रिक एनर्जी और सिस्टम पीजाइड गें सूरा जित पाइंटि को इसे चना कि नुल फ लती ऑगें इनर्जी और सिस्टम मतलब डिपोर सेरी इन इनर्जी और सिस्टम यह क्या है स्वाइन एक्ट्रिक एनर्जी और सिस्टम मेंस आपर सेरी और स्टू केंड़क्टर इनर्जी और सिस्टम मेंस बाइब यह जो आएगा वह क्या होना चाहिए यह जो ग्रेटर देन जिको यह तो महां डिपरेंस क्या होना चिए और सिट फडिवी तो क्या रहा है लोग यह जो लोग अपर एलेक्रिक एनर्जी इन फोरम और अजर्ड़क प्यानि यहां पर क्या है प्रांस्फोरमेशन ओफ एंगर्जी टाइए तुल काइटिक इनिचल काया इनिचल इंचल केम आप टो इस और इसी क्वरन पलॉस ही टू कि कर दो दो सी मन प्लॉस टेल दो और यहां क्या जहां अम्मारे बास है अलग अलग निकर्के निका लेता हूं, पहले करदेटरी 1 by 2, C1 V1 square plus K1 by 2, C2 V2 square, this is the formula for energy, initial, पहले करदेटरी लुसे करदेटर, आपर दिस, फाइन, 1 by 2, C1 V2 square plus K1 by 2, C2 V2 square, जी समाई बात्रे आपको, क्या ना, क्योंकि आपकर शेरिंग, पोटेंशल जा जाता है, पूमन हो जाता है, ठीकि तमाँ के पैटरी बच्छो, 1 by 2, C1, 1 by 2 plus K2, तो या आगया V2, और 1 by 2, C1 plus K2, V2 square, गी क्योंकि वे ने उसलों का, C1 V1 plus K2, V2 divided by C1 plus K, C2 का, कैसे बन गी चलिर तो लोस निकालना बच्छो लोस कैसे आएगा येस इनिशल माइनस के इनिशल कितने बच्छो 1 by 2 C1 V1 स्केर पलस के 1 by 2 C2 V2 स्केर माइनस के माइनस के ये 1 by 2 C1 plus C2 और ये क्या गया C1 V1 plus C2 V2 डिवाइड बाइ C1 plus C2 का हो बच्छो इसको आप ऐसे बिस्ट्ट्ट 1 by 2 का हो ले लो कि आप डिफ्रेंस करें योडा तो मैं डायटीज देता हूँ आप इसको कैल्कुलेट कर सकते हैं तो आपसर आएगा 1 by 2 C1 C2 डिवाइड बाइ C1 plus C2 V1 minus AB2 का पोल स्केर इतना एनर्जी आएगा दोनों का डिफ्रेंस इतना होगा और ये वैल्यू पॉस्टिव है 0 से बड़ी है तो डेफिनेटली ये वैल्यू पॉस्टिव आने का मतलब क्या है EI is greater than EF शेरिंग से पहले सिस्टम की एनर्जी ज्यादा थी शेरिंग के बाद एनर्जी क्या होगी है कम होगी है यानि क्लेक्टरी एनर्जी का क्या हो रहा है ट्रांस्फोर्मेशन हो गया है एन लेक्टरी एंदर या कुछ पार्ट है दूसरी टाइप की एनर्जी के अंदर कनवर्ट हो रहा है यहां तब क्लीर हो वैसे बच्छों को गुद अब इतको डेफिनेशन दे लेतें बिसी सी जैसे की पर्स है आज कर आया है करोना डिसार्ट करोना डिसार्ट करोना ठीक है बच्छों सब्सक्राइब करोना डिसार्ट का मतलिव क्या है कि किसी भी नौन कंड़क्टिंग को कंड़क्टिंग करना यह जैसे की एर मोलिकुल है आपके वह नौन कंड़क्टिंग है लेकिन किसी सब्सक्राइब कि एर मोलिकुल भी कि कंड़क्टर इदरे बिलेव रखते हैं ठीक है देखते हैं यह आपर सीखते हैं क्रोमा डिसार्ट कि मिल्स यहां पर क्या होगा आप साथ पॉइंट एक्षान यह पड़ेंगे साथ पॉइंट एक्षान मतलब क्या देखते हैं पॉद्ध एडिक रिएक्टर है बच्व इसका रेडियस कितना है आप कितना है आप है और इस अट्रप्टर को हमें इलेक्ट्रिफाइड कर गय अगरें चुब लंग से तो इलेक्ट्रिफ पॉडेंचल कितना होगा बच्चों वाइप और पाय अपसाल और क्यों वाए यह ओगा यह यह वी और और इस पैसा है रेसिपोटल रिलेशन है कैसा करें यह यह विद्ध रेसिपोटल रिलेशन है कि यहां तो संहाइं पाद प अगरा यहां देखें वाले बाद यह भी है कि इसको हमेश्चे लिए सकते हैं इस एक एलेक्ट्रिक पॉटेंचल कि वन वाए पॉट पाई अपसाइल नाउच क्यों इंटू आर आर से मल्टिप्लाई करते हैं और आर से दिवाइगे करते हैं तो आज की रोजाए अच्छो क्या हुआगा स्टार यह दिखेंगे हुमारे पास क्यों इंटू आर बीचे हमारे पास क्या रहेगा वॉफ्ग हॉफफ एल आण स्टियर ओफ साइले नाउट इंटू इंटू इंट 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 क्या है सफीस एडिया कि या वच्छो शर्फीस एडिया तो यहां पर हम देखें कि चार प्रिंट सरफेस एरिया क्या होती है सिगमा सरफेस आर्ज देन्स्टी क्या होती है विखार सफेस आर्ज डेन्सटी तो इy Conductor है, Conductor का Potential कैसा रहता है, तो constant रहेगा तो सिग्मा आर का product क्या रहेगा कि constant रहेगा और सिग्मा एज़ी इज़ी इननःषिली प्रपोसले सब्सक्राइब तो जितना जागा रेडियस होगा उतना ही क्या होगा साइज बड़ेगा जितना रेडियस कम होगा साइज कम होगा तो जैसे देखते हैं तो अगर इसका छोटा पाट लेता हूं कि नियुक्राम है एसे तो इस पर शीचा इतना रेडियस हो ड़ाते हैं कम हो जाती बड़ा। और ऐसे देर्वन तो और कम हो जाती है और ऐसी किस्शिक्राइब तो बहुत नजीं कि ताला राओं रिडीव और कि ईकरीज बिडिए लिए नीज हो और शिमा क्या रहे सब्सक्राइब करते हैं तो सबसे ज्यादा चार्ज कहां ठैटा है नुकिले से पर चार्ज ज्यादा होता है सबसे इंक्रीज होने से क्या है एक इलेक्रिक फिल्ट बढ़ जाती है तो यहां पर इलेक्रोट्रेटिक प्रेसर अगर बढ़ जाती है तो एफ बाइट ए होगा तो यहां पर इलेक्रोट्रेटिक प्रेसर बढ़ जाता है इलेक्रोट्रेटिक प्रेसर बढ़ने से क्या होगा सारा चार्ज एट्मोस्पिर में लीक हो जाता है तो जो जो बुदिका सिरा एंडरा वहां पर चार्ड एंस्थी ज्यादा होगी एस कंपेर टू इस ताइप ऑफ पंड़क्टर तो आसानी से चार्ज एक्मिलेट भी होगा तो आसानी से चार्ज वहां से रिलीज भी होगा दूटू इलेक्रोट्रेटिक प्रेसर एडिस अगर कोई कंड़क्टर ऐसा है जिसकी करवेचल इक्यूली है तो वो यूजिवोड विचार्ज होगा कैसा वोड़ेक्ट एडिक एसा है तो उसके कोब्स पे चार्ड एंस्थी ज्यादा होगी एस इस अंपेर टू अधर नूटिले से रेकर चार्ड एंस्थी ज्यादा को इस हैं कर दो यह संदाग हो नुट कुरों धिसाजर्ण विश्यू नुट हो वो इस विए पुरों आंगे कि अधिक्राइब करें हम इसका चोटा पात रहता एलेक्रोस्टैटिक्स का तो इन में टाइम आप प्रैक्टिस कीजिएगा जैसा भी आपके पास टेडी मेटर है ओन्लाइन है या ओफ लाइन है उसके आप प्रैक्टिस करें रिलेटेट कोई भी डाउट चाहे वह हमारे नं पीरे मेर्ष लाइंगी नुक्ति तवलेटार शैक्टिन आपके जैया जैबंक्रेन मेर्व मनें आपकेंगेड वीयक्यांंगास श IRS事 का सिर्ट रख्टोस्टैटिक्स करें दो रेक्स अप्र nós file प्रेक्डेक्शन करें दोएंडिक्ति फॉलेटिक्स कीजियािक्ति याज